भाजपा के वरिष्ठ नेता लालकृष्ण आडवाणी का राजनीतिक कैरियर खत्म हो गया है। माना जा रहा है कि इस चुनाव में उनको टिकट नहीं दिए जाने के साथ ही उनके राजनीतिक कैरियर को खत्म कर दिया गया है। हालांकि पहले से ही ऐसी अटकलें लगाई जा रही थी कि बीजेपी के वरिष्ठ नेता लालकृष्ण आडवाणी इस बार चुनाव नहीं लड़ेंगे और होली के दिन गुरुवार को पार्टी ने उम्मीदवारों की जो पहली लिस्ट जारी की, उसमें गुजरात की उनकी परंपरागत सीट से उन्हें टिकट नहीं दिए जाने के बाद यह बात और भी साफ हो गई कि अब वो राजनीतिक जीवन से विराम ले सकते हैं। उनकी परंपरागत सीट से बीजेपी के अध्यक्ष अमित शाह को टिकट दिया गया है। माना जा रहा है कि इक्यानवे वर्षीय आडवाणी की उम्र को देखते हुए लिस्ट में उनका नाम शामिल नहीं किया गया है। देश के गृह मंत्री और उप प्रधानमंत्री रहे लालकृष्ण आडवाणी लगातार छह बार गांधीनगर लोकसभा सीट से चुनाव जीते थे। 1980 के दशक के अंतिम वर्षों में और 1990 के दशक में बीजेपी को देश भर में उभारने और राम मंदिर आंदोलन के प्रमुख रहे लालकृष्ण आडवाणी को बीजेपी के विस्तार का श्रेय दिया जाता रहा है। उन्नीस सौ चौरासी में बीजेपी को दो सीटों से 180 सीटों तक पहुंचाने वाले लालकृष्ण आडवाणी फिलहाल राजनीति के केंद्र में भी नहीं है। दरअसल 2014 में पीएम नरेंद्र मोदी की उम्मीदवारी का विरोध किए जाने के बाद से ही वो पार्टी में भी एक तरह से हाशिए पर ही हैं। और अब जो पार्टी ने यह फैसला लिया है वो लोकसभा 2019 के चुनाव को लेकर, उसके बाद यह साफ हो गया है कि पार्टी को अब आडवाणी की ज़रूरत नहीं है। आडवाणी पार्टी के लिए बुजुर्ग हो चुके हैं और उन्हें अब पार्टी से अलग किए जाने की औपचारिक शुरुआत कर दी गई है।
कीजिए सब्सक्राइब हमारे यूट्यूब चैनल को, साथ ही Facebook, Twitter, Instagram, Google plus पर भी फॉलो करें। लिंक्डइन पर भी आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं।